नमस्कार, मैं लक्ष्मी कोल्हे V24Tass के नवरात्रि स्पेशल में आप सभी का मनपूर्वक स्वागत करती हूँ। उसे अस्त्र शस्त्र की जरूरत नहीं, वो अपने आप में ही भारी है। उसे अस्त्र शस्त्र की जरूरत नहीं, वो अपने आप में ही भारी है। उसे यूं ही खिलौना ना समझो, वो नारी है, वो नारी है। कात्यायनी नवदुर्गा ये देवी हिंदू पार्वती के नौ रूपों में छठवां रूप है। कात्य गोत्र में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन ने भगवंती पराम्बा की उपासना की, कठिन तपस्या की। उनकी इच्छा थी कि उन्हें पुत्री प्राप्त हो। माँ भगवती ने उनके घर पुत्री के रूप में जन्म लिया, इसलिए वो देवी कात्यायनी कहलाई। उनका गुण शोध कार्य है, इसीलिए इस वैज्ञानिक युग में कात्यायनी का महत्व सर्वाधिक हो जाता है। उनका स्वरूप कुछ इस प्रकार है। उनकी चार भुजाएं हैं। दाईं तरफ ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में है तथा नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में। माँ के बाईं तरफ के ऊपर वाले हाथ में कमल का फूल सुशोभित है व नीचे वाले हाथ में तलवार है। उनका सिंह भी वाहन है। आज के दिन पीले रंग के वस्त्र परिधान किए जाते हैं। ये रंग मन को शांति और शीतलता का एहसास कराता है। सुख, शांति और स्फूर्ति देने वाला ये रंग उद्योगशीलता को प्रकट करता है। पीला रंग मानसिक और बौद्धिक उन्नति का प्रतीक होता है। ये रंग ज्ञान, विद्या, सुख, शांति, योग्यता और एकाग्रता का भी प्रतीक होता है। असीम ज्ञान प्रकट करने वाला ये रंग मस्तिष्क को आनंदित और उत्तेजित भी करता है। ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहिए मेरे यानी V24Tass के साथ। हम कल फिर मिलेंगे ऐसे ही देवी के स्वरूप और रंग की महती लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।